स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। मैं हूं शोएब अहमद। Maharashtra में जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आते जा रही है, वैसे वैसे राजनीतिक उठापटक भी तेज होती जा रही है। इस बीच all india ulema Board ने maha vikas aghadi MVA को पत्र लिखकर सरकार बनाने के लिए समर्थन की पेशकश की है। All india ulema Board MVA के उम्मीदवारों का प्रचार भी करेगा, लेकिन उसके लिए कुछ शर्तें सामने रखी गई है all india ulema Board की तरफ से। क्या है वो शर्तें आप लोगों के सामने रखने वाला हूं, इस वीडियो को आखिर तक पूरा जरूर देखें। साथ ही साथ देश और दुनिया से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए हमारे DSA NEWS YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप लोगों की साइट की स्क्रीन में आप देख सकते हैं कि MVA ghathbandhan के पास all india ulema Board ने अपनी क्या शर्तें रखी है। नंबर एक पर है दोस्तों वक्फ बिल का विरोध। नंबर दो नौकरी और शिक्षा में दस प्रतिशत मुस्लिम आरक्षण। नंबर तीन Maharashtra के अड़तालीस जिलों में मस्जिद, कब्रिस्तान और दरगाह की जब्त जमीन को आयुक्त के जरिए सर्वे कराने का आदेश दिया जाए। नंबर चार है Maharashtra के वक्फ मंडल के विकास के लिए एक हजार करोड़ का फंड दिया जाए। Ulema Board ने पांचवी अपनी शर्त रखी। साल दो हज़ार बारह से दो हज़ार चौबीस के दंगे फैलाने के आरोपों में जेल में बंद निर्दोष मुसलमानों को बाहर निकालने की मांग की। नंबर छह मौलाना सलमान अजहरी को जेल से बाहर निकालने के लिए MVA के तीस सांसद पीएम मोदी को खत लिखे। नंबर सात Maharashtra में मस्जिदों के इमाम और मौलाना को सरकार हर महीने पंद्रह हजार रुपए देने का वादा। नंबर आठ पुलिस भर्ती में मुस्लिम युवाओं को भी प्राथमिकता दी जाए। नंबर नौ Maharashtra में शिक्षित मुस्लिम समुदाय को पुलिस भर्ती में प्राथमिकता दी जानी चाहिए। नंबर दस है इंडिया गठबंधन को रामगिरी महाराज और नितेश राणे को जेल में डालने के लिए विरोध करना चाहिए। नंबर ग्यारह Maharashtra में इंडिया गठबंधन के सहयोगियों के सत्ता में आने के बाद all india ulema Board के मुफ्ती मौलाना अलीम हाफिज मस्जिद के इमाम को सरकारी समिति में लिया जाना चाहिए। नंबर बारह Maharashtra विधानसभा में दो हज़ार चौबीस के चुनाव में मुस्लिम समुदाय के पचास उम्मीदवारों को टिकट दिया जाना चाहिए। नंबर तेरह Maharashtra सरकार की ओर से राज्य वक्फ बोर्ड में पाँच सौ कर्मचारियों की भर्ती की जानी चाहिए। नंबर चौदह Maharashtra राज्य वक्फ बोर्ड की संपत्तियों पर अतिक्रमण हटाने के लिए Maharashtra विधानसभा में एक कानून पारित किया जाना चाहिए। नंबर पंद्रह हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बोलने वाले लोगों पर कानूनी प्रतिबंध लगाने के लिए कानून बनाना चाहिए। नंबर सोलह जब Maharashtra में इंडिया गठबंधन के सहयोगी सरकार बनाएंगे तो आरएसएस पर प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए। नंबर सत्रह और आखिरी मांग है all india ulema Board की Maharashtra vidhan sabha chunav दो हज़ार चौबीस भारत गठबंधन के लिए प्रचार करने के लिए अखिल भारतीय Ulema Board को अड़तालीस जिलों में आवश्यक मशीनरी प्रदान की जानी चाहिए। ये थी दोस्तों MVA के पास all india ulema Board की कुछ शर्तें जो कि इस वक्त आप लोगों के बीच मैंने रखा।
दोस्तों, आप सभी की इस खबर के बारे में क्या राय है, नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय जरूर बता दें। डेली न्यूज देखने के लिए DSA news YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आप सभी को किसी और नई वीडियो के साथ, किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आपकी दुआओं में मुझे याद रखिए।